उसने मंदिर की मूर्ती को छो लिया तो गाँवाले भड़क गए उसे पकड़कर जम कर पीटा फिर पंचायत बुलाई गई और साथ हजार का जुर्माना लगा दिया गया पेड़ित दलित परिवार ने एलान कर दिया है कि अब बहुत हो गया वो मंदिर नहीं जाएंगे कुछ लोग जातिपात की जंजीरों में जकड़े हुए हैं जातिपात की बजबजाती नाली में दुबकी लगा रहे हैं अगर ऐसा नहोता तो ऐसी खबरे आये दिन सामने ना थी करनाटक से बेहत ही चौकाने वाला मामला सामने आया है यहां एक दस्वी में पढ़ने वाल कि यहां शोबंबा अपने परिवार के साथ उलेर हलिगाऊ में रहती हैं बीते नौस सितंबर को गाउं में भूता यम्मा मेले का आयोजन किया गया था मेले के दौरान जुलूस निकाला जा रहा था तभी शुबम्मा का 15 साल का बेटा बाहर ही था उसने जुलूस के दौरान एक खंबे को कथित तवर पर छू लिया जिस खंबे को उसने छूआ था वो मूर्तित से जुड़ा हुआ था फिर क्या था? बवाल शुरू हो गया पहले लड़के को पीटा गया फिर उसकी माँ को परिवार समेत पंचायत में हाजिर होने का आदेश दिया गया रिपोर्टस के मुताबिक दूसरे दिन जब माशोवममा अपने बेटे और परिवार समेत पंचायत में हाजिर हुई इसके लिए एक अक्टूबर तक दलित वलिवार को साथ हजार रुपए देने होंगे बता और फाइं। अगर ऐसा ना किया तो गाउंस से बाहर कर दिया जाएगा, बहिस्कृत कर दिया जाएगा। सोचिए, एयाजादे के 75 वरस का भारत है, असली खबर तो ये है, लेकिन इस पर कोई चू तक नहीं करेगा। इस पूरे मामले में शुबम्मा ने कहा, अब बहुत हुआ, अगर भगवान हमें नहीं चाते हैं, तो हम उनसे फ्राथना नहीं करेंगे। हम अब से केवल डॉक्टर भीम राओ अमबेटकर की पूजा करेंगे, बहराल पूरे मामले में आठ जातिवादी लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया गया है, हर मामले की तरह इस मामले में भी जाच जारी है, निश्कर्स क्या निकलेगा, आप इसका अंदाजा जारे है, जारे है।